असलाम अलेकूम मैं रफिया लियास हाजीर हूँ ताश्फीन के दस्सरहान के साथ आज जो रेसिपी में आपके लिए लेके आई हूँ वो है कलब सेंड्वीच सेंड्वीच में इस्तमाल होने वाले इंग्रेडियन्स यह एक पाव हमने चिकन ले लिया है यह बॉनलस चिकन है जिसको हमने छोटे टुकडों में कर लिया है इसमें हम हाफ टी स्पून काली मिच पावडर शामिल करेंगे इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह थ्री टेबल स्पून हमने केचप ले लिया है यह हम शामिल करेंगे तू टेबल स्पून हमारे पास चिली सॉस है जो हम शामिल करेंगे में तू टेबल स्पून हम आए पास में यथनेस है जो हम शामिल करेंगे इसमें ये सारा कुछ इसमें डालने के बाद हम ये ग्रीन शिमला मिर्चे जो हमने हाफ काट ली है और हाफ ही हमने गाजर बारी काट ली है ये भी हम शामिल करेंगे जितनी आपको पसंद है आप सबसी ज्यादा कम कर सकते हैं अब हम सेंड़्वीच बनाना स्टार्ट करते हैं ये ब्रेट का पीस हमने ले लिया है आप चाहें तो इसके कनारों को आप कट कर सकते हैं लेकिन आम इसको ऐसे ही बनाएंगे सबसे पहले हम मायोनेज ले लेते हैं पीस के उपर जिस तरह आपको पसंद है आप ज्यादा कम कर सकते हैं इसको बच्चों के इंतहाई फेवरिड है ये बड़े भी लाइक करते हैं इसको इसके उपर आप इस तरह खीरा रख ले जितना चाहिए आपको पसंद है आप ज्यादा कम कर सकते हैं खीरा भी अब हम तुमाटे शामिल करेंगे आपने आप मत्शन लाइक हाफ सब मैं और ले लिया है जिसको आपने मिक्स कर लिया मटें है अब यहीस को खीरे पर डालेंगे इससे बड़ा अच्हें टेस्ट आता है इस दूस्रा पी सबक्राइब रखेंगे इसके उपर उर इसके उपर हम जितना चाहिए आप चिकन डाल सकते हैं, नासिब लगा सकते हैं, ज्यादा कम कर सकते हैं, जैसे आपको बसाद रहें, अब हम इसको कवर करेंगे, अब हम इसको कटिंग करके आपको दिखाएंगे, अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो, तो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें,